नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूँ आपकी वही अंजलि। वो सिलसिले, वो शौक, वो गुर्बत ना रही, फिर यूँ हुआ कि दर्द में शिद्दत ना रहे। अपनी जिंदगी में हो गए मशरूफ वो इतना कि हमको याद करने की फुर्सत ना रही। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज इनका बर्थडे है या एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी गुड विशेस। तो चलिए शुरू करते हैं। आप दुख पर ध्यान देंगे तो हमेशा दुखी रहेंगे और सुख पर ध्यान देंगे तो हमेशा सुखी रहेंगे। आप जिस पर ध्यान देते हैं वही चीज सक्रिय हो जाती है, क्योंकि ध्यान ही जीवन की सबसे बड़ी कुंजी है। दौलत से व्यक्ति को जो सम्मान मिलता है वो उसका नहीं बल्कि उसकी दौलत का सम्मान है। आपको दौलत से रुतबा कायम नहीं करना, बल्कि कुछ ऐसा करो जिसकी वजह से आपको सम्मान मिले, हर जगह आपके चर्चे हों। हमें जो मिला है हमारे भाग्य से ज्यादा मिला है। अगर आपके पाँव में जूते नहीं हैं तो अफसोस मत कीजिए, क्योंकि दुनिया में कई लोगों के पास तो पाँव ही नहीं है। जीवन में आपसे कौन मिलेगा ये समय तय करेगा। जीवन में आप किससे मिलेंगे ये आपका दिल तय करेगा, पर जीवन में आप किस किस के दिल में बने रहेंगे ये आपका व्यवहार तय करेगा। आपको भी अपना व्यवहार अच्छा रखना चाहिए ताकि आप भी लोगों के दिल में जगह बना सकें।
तो चलिए अब जान लेते हैं आज के डेली राशिफल के बारे में।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके जो है लकी कलर रहने वाला है वो रहेगा क्रीम, और लकी नंबर जो है वो आज के लिए बन रहा है नंबर आठ। आज सितारों की जो गोचर दृष्टि है वो कह रही है कि जीवन की बातों को आज आध्यात्मिक रूप से देखा जा सकता है। आप या आपसे जुड़ा कोई आज व्यक्ति आध्यात्मिक प्रगति के लिए परिवार को उत्साहित करने की कोशिश कर सकता है। घर में आज पॉजिटिव ऊर्जा का प्रभाव लगातार बना रहेगा सुबह से शाम तक। शारीरिक बीमारी से भी छुटकारा मिलता नजर आ रहा है, जैसा कि सितारे संकेत कर रहे हैं। वहीं आज मानसिक रूप से परिवार स्वस्थ और खुशहाल भी नजर आएगा। आज जो है, आज कुछ चीजें आप दान कर सकते हैं तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। घर की काफी परेशानियां भी दूर हो सकते हैं अगर आप गुप्त रूप से दान करते हैं। साथ में सितारे ये भी कहते हैं कि ज्यादा आज ऊटपटांग चीजों से बचना होगा। फालतू में विवाद भी मत कीजिएगा, वरना मामला संगीन हो सकता है। और हाँ, किसी भी कागज पर हस्ताक्षर करने से पहले उसे जरा अच्छे से पढ़ लीजिएगा और ज्यादा एक्साइटमेंट से बचना होगा।
आज पूरे मनोयोग द्वारा घर के सभी सदस्यों की ज़रूरतें पूरी करने में समय आपका टाइम जो है वो स्पेंड हो सकता है। घर का वातावरण खुशनुमा बना रहेगा, लेकिन काम की अधिकता के कारण आप घर पर ज़्यादा समय नहीं दे पाएंगे या स्पेंड नहीं कर पाएंगे, ऐसा कुछ हो सकता है। लेकिन अपने लोगों की खुशी में ही आप अपनी खुशी ढूंढ ही लेंगे। बहुत ज़्यादा मेहनत और थकान की वजह से कभी-कभी आपके स्वभाव में आज चिड़चिड़ापन देखने को मिल सकता है, जिसकी वजह से बिना बात के गुस्सा भी आ सकता है। लेकिन संतान की गतिविधियों को नज़रअंदाज करना बिल्कुल भी ठीक नहीं है। उन पर कड़ी नज़र रखें कि वो क्या करते हैं, स्पेशली उनके सोशल साइट्स पर। और हाँ, आज जो है आपको अपने पिटर्नल अंकल से जो है कुछ आप चीज़ें मिल सकती हैं, मधुर रिश्ते बन सकते हैं आप में। चलिए साथ में आज ये भी कह रहे हैं कि विदेश में रहने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनको पैसों से रिलेटेड थोड़ी बहुत दिक्कतें आ सकती है। अपने खान पान का जो है विशेष रूप से ध्यान भी देना होगा आज के दिन। नए विचार फायदेमंद महसूस होंगे, जल्दबाजी में बस फैसला मत लीजिएगा, बाकी सब कुछ बढ़िया रहेगा। आज आपका कोई विचार जो है आपके साथ साथ परिवार के सदस्यों को भावनात्मक ठेस भी पहुंचा सकता है। ऐसी स्थितियां बनी हुई हैं। भावनाओं में बहकर कुछ भी मत कीजिएगा, वरना नुकसान होगा। घर के किसी यंत्रणा में बिगड़ा हो सकता है, यानी कि कोई मशीनरी वगैरह जो है वो खराब हो सकती है, जिससे जो है पैसों की हानि भी हो सकती है, यानी कि फिजूल खर्चा आज आपको करना पड़ सकता है। आज आपके काम में किसी की दखल अंदाजी आपको नज़रअंदाज भी कर सकती है। साथ में आज का दिन नज़दीकी फ्रेंड्स के साथ मौज मस्ती में बीत भी सकता है। साथ ही लाभदायक संपर्क भी स्थापित होने वाले हैं। घर में सुधार से रिलेटेड आप प्लानिंग बना सकते हैं। ये जो प्लानिंग्स है बहुत ही बेहतरीन साबित होंगी। वसीयत से रिलेटेड कार्यों में भी सफलता मिलती नजर आ रही है आज के दिन। लेकिन हाँ, फिजूल की गतिविधियों में ज़्यादा खर्च होने की संभावना भी बन रही है, जिसकी वजह से जो है आज बजट जो है वो गड़बड़ा सकता है। अगर लोन लेने की योजनाएं आप बना रहे हैं तो अपनी से ज़्यादा पैसा उधार लेने से बचिएगा। उधार पैसा लेंगे तो आपको वो जो है नुकसान भी हो सकता है। चलिए बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर के बारे में। तो आज बिजनेस की कहता है कि व्यवसाय की अधिकतम गतिविधियां घर से ही संपन्न हो सकती हैं। अपने कार्यों में किसी बाहरी व्यक्ति का बस हस्तक्षेप मत होने दीजिएगा, बस आप अपना काम करते रहिए। आज आपकी योजनाएं लीक होने पर कोई उसका गलत तरीके से फायदा उठाने के लिए आगे आ सकता है। ट्रांसफ़र जो लोग करवाना चाहते हैं, स्पेशली जो सरकारी जॉब वाले हैं, उनके लिए थोड़ी बहुत दिक्कतें हो सकती हैं, लेकिन प्राइवेट वालों के लिए कोई दिक्कत नहीं होगी, उनके लिए शुभ समाचार की प्राप्ति हो सकती है।
साथ में आज क्रूड ऑयल से जुड़े जो व्यापारी हैं, उनको फ़ायदा हो सकता है। इसी के साथ ही जो है, जिनके जो राशन का काम करते हैं, उनको बहुत ही फ़ायदा हो सकता है। अगर आप जो हैं और भी अपने बिज़नेस का दायरा बड़ा करते हैं तो उसमें भी आपको बहुत ही हद तक फ़ायदा देखने को मिल सकता है। व्यवसाय में कड़ी मेहनत की बस आपको ज़रूरत होगी। पिता या पिता के समान जो व्यक्ति हैं, उनकी आप सलाह ले सकते हैं, उनका सहयोग बहुत ही बढ़िया रहेगा आपके लिए, नई उपलब्धियों का निर्माण कर सकते हैं। वहीं आज नौकरी पेशा व्यक्तियों को काम की अधिकता की वजह से आज ओवर टाइम भी करना पड़ सकता है। काम में बस आज आपको विशेष रूप से ध्यान देने की ज़रूरत होगी। सितारे तो बस यही संकेत कर रहे हैं, बाकी सब कुछ आज के दिन आपके लिए ठीक कहा जा सकता है। बात करते हैं अब आज के लव लाइफ की, तो लव लाइफ कहती है कि पति पत्नी के बीच आज जो रिश्ते हैं, संबंध है, वो बहुत ही मीठे वाले होंगे, मधुर होंगे। लेकिन फिजूल के प्रेम संबंधों में समय फिजूल मत गवाइएगा, ये बहुत ही गलत बात है। अगर आप रिश्ता निभाना चाहते हैं तो लॉयल्टी से निभाइए, सीरियस निभाइए, फ्लर्टिंग करना छोड़ दीजिए। साथ ही में आज मनचाहे व्यक्ति से रिश्ता भी जुड़ सकता है, जो लोग काफी देर से इंतजार कर रहे थे। पार्टनर की आज बात समझने की कोशिश कीजिए कि उनको क्या चाहिए। अपनी अपनी व्यस्तता की वजह से आप एक दूसरे को वे घर पर समय नहीं दे पाएंगे, ऐसा आप में से कुछ लोगों के लिए हो सकता है, हर किसी के लिए नहीं है। लेकिन घर के बड़े बुजुर्गों का अनुशासन घर की व्यवस्था को उचित बनाए रखने में काफी मददगार साबित हो सकता है। तो ये बात की हमने अभी लव लाइफ की, तो बात करते हैं स्वास्थ्य के बारे में। तो आज आपका स्वास्थ्य कहता है कि आंखों में दर्द या इन्फेक्शन की शिकायत हो सकती है, अपना इलाज कराएं और समय पर सो जाइए। साथ ही में आज गैस से रिलेटेड कुछ लोगों को दिक्कतें भी आ सकती हैं। ठंडे गर्म खान पीन की वजह से गले में इन्फेक्शन हो सकती है, ज़्यादा ध्यान रखना होगा और दवाइयाँ जो है समय पर लेते रहिएगा। और याद रखिए, जितना आप डाइट कॉन्शियस रखेंगे उतना ही ज़्यादा बेटर नतीजे देखने को मिल सकते हैं आपको। तो चलिए अंत में बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आपके लिए विशेष उपाय ये कहता है कि आज आपको जो है गुप्त रूप से दान पुण्य अवश्य करना चाहिए। आप दान पुण्य में खाने पीने की चीज़ों का दान करते हैं तो विशेष रूप से लाभकारी साबित होगा। और साथ ही में अगर आप घोड़े की नाल को दरवाजे के मुख्य द्वार पर अब लटका देते हैं तो उससे नेगेटिव ऊर्जा जो है घर में प्रवेश नहीं करेगी। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।